पूर्विधायक देवराज दिवान मोजूद रहे जब कि कार्यकरम के अदेक्षता सिद्पीट सी लक्षमी नाराण बाला जी मंदिर के पूर परधान सुरिश भार्दवाजने की कारिकरम में सोनी पत के पूरविधायक देवराज दिवान ने सिद्ध पीट से लक्षमी नाराण बाला जी मंदिर को 51,000 रुपे देने की घोशना की इस अवसर पर पूरविधायक देवराज दिवान ने कहा कि हनुमान जी ने अपने आपको भगवान की बजाए भगत कहलाना पसंद किया और अगर दुनिया में भगतों की बात की जाए तो सबसे पहले हनुमान जी का नाम आता है दिवान ने कहा कि बाला जी महराज सब कस्टों को दूर करते हैं मंदिर कमेटी के परधान मुकेश कुमार उर्थ भोला वैपूर परधान समाज सेवी सुरेश भार्दवाज ने बताया कि इस इद पीट मंदिर की मानता दूर दूर तक फैली हुई है यहाँ पर बाला जी महराज सब कस्टों को दूर करते हैं बाला जी महराज की भजन संध्या में राष्ट पती द्वारा सम्मालित सुलेखा, दिल्ली वै, सुरंदर तवर, विद्या और कल्पित तवर ने समा बांधा, भजन जो कि बाला जी का जिकर करेगा, बाला उसकी फिकर करेगा और बाला जी सर पे हाथ रख दे, आदिया ने एक भजनों पर सभी जूमने लगे और बाला जी महराज में खो गए सुरिष भारदवाज ने बताया कि इस कारिकरम में मुख्या थी थी, पूर विधायक देवराज दिवान रहे, जो कि इस सिद्पिट लक्षमी नरायन बाला जी महराज से आशिरवाद ले ने पहुंचे सनिवार को 56 भोग लगा कर परशाद दित किया गया, रविवार को प्रातय से हिबाला जी महराज का भंडार लगाया जिसमें दूर दराज से आये लोगों ने परशाद ग्रहन किया कारिकर में भजन गायक सुलिखा विद्धा तवर एंड पार्टी ने अपनी मधुरवानी से भजन गायकर कारिकर में को और भी भक्ति में बना दिया